नमस्कार दोस्तों, मिडिल ईस्ट का एक छोटा सा देश जो 1971 में आज़ाद हुआ और तरक्की की राह पर निकल पड़ा और समृद्धशाली देश में शामिल हो गया। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Qatar देश की। Qatar जो देश है, यह फारस की खाड़ी में स्थित है और यहाँ की जो राजधानी है वो दोहा है। Qatar का जो दक्षिणी भाग है वह सऊदी अरेबिया से जुड़ा हुआ है। इसकी जनसंख्या लगभग 30 लाख के करीब है। यहाँ का जो धर्म है वह इस्लाम है और ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ की अरबी है। Qatar की जो करेंसी है वह कतारी रियाल कहलाती है और Qatar में शा राजशाही शासन है। यहाँ थानी वंश का शासन चलता है। थानी वंश कबालियों के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। Qatar के हेड ऑफ द स्टेट और आर्म फोर्सेस के कमांडर इन चीफ अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी हैं। मुस्लिम शासकों को जो पदवी दे रखी है वह अमीर कहलाती है। Qatar के जो प्रधानमंत्री है वह शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल तानी हैं। Qatar में तेल और natural gas के भंडार है। Qatar liquified natural gas का निर्यातक देश है और यह दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट exporter है natural gas का। इसी तरीके से Qatar जो है यह natural gas और तेल के उत्पादन में दुनिया में तीसरे नंबर पर है। Qatar का अपना Al Jazeera न्यूज़ चैनल है और इसी ने ही Qatar को इंटरनेशनल मंच पर पहचान दी है और यह अरब जगत की आवाज़ बन करके उभरा है। 2022 का FIFA World Cup Qatar में होने वाला है और इसके लिए Qatar ने एम्बलम भी बना लिया है। इसी तरीके से सन 2030 में Asian गेम भी Qatar में होने वाला है। इसका अगवानी भी Qatar देश करेगा। Qatar के अल थानी खानदान ने 50 अरब डॉलर का निवेश ब्रिटेन में किया है। यही नहीं, अमेरिका का सबसे बड़ा जो सैन्य बेस है वह अल उदायत Qatar में है। यही कारण है कि एक छोटा सा देश बड़े बड़े देशों के बीच में मध्यस्थता कर रहा है। हाल ही में अफ़गानिस्तान में फंसे भारतीयों को निकालने में Qatar ने सहायता की है। यही नहीं, Qatar ने काबुल एयरपोर्ट का संचालन कर काबुल में फंसे विदेशी नागरिकों को भी बाहर निकालने में सहायता की है। तो ये थी Qatar से संबंधित कुछ जानकारी। अगले वीडियो में हम नए विषय के साथ आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अपने कमेंट्स कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।